गुड एउनिंग छात्रों मैं आपका दोस्त दीपक सिंग बेवसाइक सिख्षक और कल हम लोगों ने पढ़ा कि इन्वाइर्मेंटल रिसोर्स मतलब हमाई भगवान ने क्या-क्या चीजें दी हैं और कौन सी चीजें हमने बनाई हैं अपना पर्यावरण और भगवान का बन आती है तो भारत के दक्षिन पठार की मिट्टी रतगर भाग आती है काले रंकी होती है चिकनाट बहुत अधिक होती है नमी रुपती है तो इस तरह के क्वेश्चन्स आपके पास मैंने ग्रूप में इसके वह भी डाल दी हैं आपको पेज भी और खनी संसाधनों के बारे में पिछले वीडियो में पढ़ा जाना और बनों के विनास के कारण आप ये सब चीजे हैं सक्ती के चार संसाधन कोईला पेल पिट्रोल बरिगो पर मरबम सब आप जानी रहे हैं गिरेनियन से आपका बनता ये पेज में भी है आप देखेंगे देख सकते हैं चार होसदी क पर चार के नाम लिखें तो आजकर निम अस्वच बंधा पो दीना चंदन सब जानी रहे हैं आप परियावरान को किस प्रकार से संतुलित करते हैं तो बन मौसम को सामाने करते हैं बर्सा को बिलाते हैं बाड़ रोकते हैं धन पर दूसरा भी रोकते हैं तो बन बहुत से का आते हैं अब आते हैं में नेश्ट टापिक पर क्लास 11 के रिसूर्स एंड पॉलिश्ट पॉपुलेश्टन इस्प्लोजन देखिए यह बहुत बहुत थोड़ा बड़ा है और इसके अंदर हमें पढ़ना यह है कि जनसंख्या से पर्यावराण पर क्या प्रभाव कर रहा है त तो आप खुदी समझ लिजे घर में चार आदमी हैं चार विगा खेत है बट गया तो एक एक विगा हो जाता है तो वो जनसंख्या विस्पोर्ट फिर उनके चार चार लड़के हो जाएंगे तो फिर जनसंख्या विस्पोर्ट इसी तरह से है कि अगर इसको एक साधान अगर कहें तो आगे हम इसको समझाएंगे आपको लेकिन फिलाल तो संसाधन आप देख लें संसाधन क्या है चुकि पहले पेज़ पेज पर यही है कि संसाधन तो आपने पढ़ा है पिछले पेज में कि मनुस्त की आउश्क्ताओं की जो पूर्ति करें वही है आपका संसा अगर ये भगवान का बनाया हुआ है और आपका बनाया हुआ तो बहुत सी चीजें है और भारत के परयावणी संसाधन तो भारत के परयावणी संसाधन में आती उत्तम जलिवाई है भारत की खनी संपदा भारत में अच्छी है भारत की सोने चिलिया कहा जाता था भारत की मि नगर भाह कर लाती जर्य उस सवार्ट जाए क्वारा का पास के उपारीस में अच्छी lucky होती है और बिसाल बंचल रहे आपके पास 12 पहाण है और समुद तठ है फ्थीん है हमारे पास और सासी सातुर्जा का सुरोथ भी हमारे पास बहुत बहुतव ज़्यादा है और भारत के पास और इसके पास विस्तित छेतफल है इस जी के भी है आपका 32,87,363 वर्ग किलो मीटर भारत का छेतफल भी है और परवतिये इसको अगर आप भून के हिसाब से देखें तो इसको आप बाट सकते हैं चारभाग में परवतिये गंगा सिंदु मैदान में रिगिस्तान और दक्षिन प्रायदीप में और अगर मिटिक हिसाब से बाटे तो कछार, काली, छे प्रकार से, लाल, परवतिये और रिगिस्तान और लेटराइट एक मिट्टी होती है तो इस तरह की आप छे मिट्टी में आप बाट सकते हैं बनस्पती में प्रकन, अंडमान, असम, मद्ध भारत, मालवार, बनस्पती, छेतर में यह ज्यादा हिमालय इस पर ज्यादा पाये जाते हैं और इस तरह से हम देखें तो परेवरी संसाधनों और जनसंख्या के बीच में संतुलन होना चाहिए अगर आप जो मैंने आपको अभी बताया त तो इसमें इस स्पेज में आपको यही समझाया जा रहा है कि एक गहन चिंता का विशाय है जनसंख्या विर्दी का जिससे कि आप अगर संसाधन बहुत अधिक प्रयोग करेंगे तो पदूसर भी फैलेगा और नए नए तरीके आप खोजेंगे नए तरीके का प्लास्टिक है पेट्रोल डिजल का धुआ है बहुत सी चीजें आपके पास आ जाती है तो इससे इनकी बीच में संतुलन बनाना अनकूलतम जनसंख्या किसे कहेंगे आप जैसे अनकूलतम जनसंख्या यहां लिखा है तो कार करने के लिए जो इन दर जितनी जनसंख्या रहे उतना काम है तो उस राष्ट को हम कहेंगे कि यहां पर अनकूलतम जनसंख्या है और इसका पर्यावरण का इससे दोहर भी नहीं होगा और उप्योग में इनकी मैन पावर जो है जनसंख्या एक तरह से मैन पावर है आपके तो उन्हें वो प्रसंता पूर्वक देश को रख सकते हैं उसमें अगर बराबर रहे तो अती जनसंख्या ओवर पापुलेशन जवाब हो जाएंगे तो इसमें निश्चित रूप से जनसंख्या एकनी बढ़ जाएगी कि रोटी कपला मागान तक नहीं मिलेगा रोजगार भी नहीं मिलेगा और बहुत तरह के आपके हो जाएंगे आपके सारीरिक भी कष्ट भी होगा मानसिक भी होगा और एक पूछता है कारसील जनसंख्या कौन सी है तो कारसील जनसंख्या जो राष्टी आय में योगदान करता है इस देश की सरम सक्ति का बोध होता है तो प्राया देखा गया है 15-16 से जो सरकार ने दिया है साठ वर्स की आयो कि लोग रोजगार में रहते हैं इस रेडी में आते हैं ये कारसील जनसंख्या के हैं ओर जनसंख्या बिस वोट भारत में वह ही कहेंगे कि परते एक दस वर्स ने जनसंख्या Лगभग एक चौथाई की विद्टी से बढ़ रही है जिसता ऐसे भारत में एक सुमया आएगा कि मित दर भी उचे अस्तर पे जाएगी और जमीन में जो आप समाज में धीरे धीरे आदमी कम होते जाएंगे इससे होगा क्या कि पलायन होगा और जो है आदमी सहर के तरफ भागेंगे रोजगार खोजने के लिए तो जन संख्या भी स्पोर्ट किसी को कहेंगे आप कि भारत में जन दर तेजी से बढ़ रही है जिससे हमारा जन संख्या का ज्यादा बढ़ना ये आपके लिए चिंता के विशाय आप खुद भी सोच सकते हैं अपने गाउं अस्तर पे भी सोच सकते हैं और जो है इसमें अगर भारती जन संख्याओं की ऐसा नहीं है कि इनकी की विशेस्ताय नहीं है अगर विशेस्ताय देखें तो इसमें चीन का प्रथम अस्थान है लेकिन दूसरे अस्थान पर भारत का है और विश की जन संख्या का करीब 15-20 परचेंट तो भारत में ही है और प्रती डिएड़ मिनिट पर एक बच्चे का जन्म होता है और वसत और विशी Satv Pacific रखी गई है आछ समय परह ने परेहरण की और जन्संक्या बीर्दी से लिए क्या क्याख समस्य की वहगी तो च्र Command आएगी खात का प्रियोफ करेंगे हम लोग ओबर की जगार ऐसा है नहीं तो इससे भी होगा तो मिर्दा का तमाम तरह का आपका जो है जन संख्या विद्धी से परियाबरने समस्य आपको आएंगी और इसके अंदर आदमी तमाम तरह के हतकंडे अपनाएगा जिससे कि वो आ आपका काम करें जैसे कि आज yo में जेला हुआ तेल बचता है तो उसको लोग बेच देते हैं किलोग खाते हैं मैं विद्धी सुना है लेकिन देखा भी है कहीं कहीं ऐसा होता है तो इस तरह से थोड़ा सा बजार्यु शोमान खाने से भी बचे जन संख्या विद्धी श्प हम दो हमारे तीन तो जनसंख्या सिख्षा थोड़ा सदें जनसंख्या संबंदी कानून भी सरकार ने बनाया है उनका पालन करें नजबंदी भी आराम से होती है और देखिए नारा था दो या तीन बच्चे होते हैं घर में अच्छे फिर आया हम दो हमारे दो फिर हम दो हमार इस तरह से आप इसके उपाय बता सकते हैं कि नियंतरण के उपाय क्या हो सकते हैं भारत की जो और इसमें इंपोर्टेंट चीजें हैं जैसे कि जनसंख्या विर्धिक के से उत्पन जो समस्याएं आएंगी आपको तो जीवन अस्तर में आपका गिरावट आएगी गरीबी जनसंख्या विसफोट पे ही ये पूरा चैप्टर है और सामाजिक और आर्थिक रूप से जो आपका पर्यावरण है जो सामाजिक आर्थिक वो भी आपकी राश्की एक तरह से कुंजी होती है सामाजिक वार्थिक पर्यावरण देश की तो इसमें भी आपको बादा आएगी और बड़ती जनसंख्या पर पर्यावरण का प्रभाव बार बार वही चीज आएगी आपकी कि भोजन, भवन, इंधन, किरसी इन सम्में आपको समस्य आएगी और ये खेत बटेंगे, इंधन में गाड़ी चलेंगी भवन जादा बनेंगे, तो बन कटेंगे तो अंतरकी आएगी और द्योगिक विकास होई रहा है हमारा जिस तरह से द्योग हम लगाते जा रहे हैं तो इससे जो है चिमनी से धुआ अगरा निकलेगा तो इससे भी परेवरन का हरास होगा जल निकाला जाएगा जमीन से तो उसमें से भी थर्मल पावर प्लंटे बनाईए चाहे कुछ भी करिए तो खेती वगरा भी करिए जैसे भी तो इससे आपका जो है परेवरन का हरास होगा इसके अपसिस्ट फैक्ट्रियों के अध्योगी की सब जाके नदी में मिल लाएंगे तो पानी भी पर दूसित होगा यह सिंपल सा चीज है कच्छा ग्यारा इसको समझ सकता है मैं पेस भी दूँगा इसके और मनुस्य पर तो इसका पूरा प्रुभाव पड़ेगा क्योंकि मनुस्य का प्रकृति ही मा है और पिता है जब आप अपने परेवरन को ही गलत कर देंगे चाहिए आप अपने आसपास में रहने वाले से अच्छा संबंद नहीं बनाएंगे आर्थिक विकास दोड़ में इतना अंधा बन जाएंगे कि आप किसी को समझेंगे ही नहीं तो फिर आपको प्रेवरन आपका खुदका बिगड़ेगा साथी साथ बन कटेंगे भूम की कमी होगी अब इसी के साथ आपका सीयो टू वातावरन में बढ़ने लगेगा करवन ड़य अकसाइट गाओं से आदमी भागने लगेंगे सहर की तरफ मकानों की कमी होगी सिक्छा की कमी होगी बांद इने मान से टीरी बांद जैसे है भी उनको भागना पड़ा तो आर्थिक विकास से बढ़ती विकास भी अवरुद्ध हो जाता है तो बढ़ती विकास भी अवरुद्ध हो जाता है तो बढ़ती विकास भी अवरुद्ध हो जाता है तो बढ़ती विकास भी अवरुद्ध हो जाता है और जनसंख्या में बिर्दिम में कारण क्या है तो आप देख लीजिए तो कारण भी आप लिख सकते हैं कि भारत की जलवाय गर्म होने के कारण इस तरियों में प्रजन सक्ति की आधिक होती है और विवा की अन्वारिता भी यहाँ पर जरूरी है बड़े परिवार को सामाजिक सुरप्षा का गोतक माना जाता है संतान को सुरी देन माना जाता है धार्मिक दिश से एक पुत्र होना बहुत जरूरी है लड़की हो गई तो फिर आपको कोई पूछेगा नहीं तो इस तरह से यह जनसंख्या विदिके कारण है आदमी बढ़ाता चला जाता है इस चीज़ को आप आराम से दिख सकते हैं इसका प्रुभाव वही होगा कि आसिक्षा और फिर आप निर्धर्णता की तरफ बढ़ेंगे विभाचन आप में होगा और इसके नियंतित करने के उपाय अगर आपका है कि इसको नियंतित कैसे किया जाए तो मनोरंजन के साधान में ब्रिद्धी करिए सिनेमा से दूरदर्शन से लोगों को बाल विवापर रोक लगाए विवा की आयू में छूप दीजिए सिच्छा का प्रचार करिए और मात्रित पर रोक मतलब दो से तीन संतान ज्यादा नहीं और इस्तरी वरक को सम्माम दीजिए और पर्यार नियोजन को सरकार के अपनाने कोशिस करिए बिल्कुल अपना इए और जनसंख्या अथा आर्थिक विकास में अगर आप देखें तो जनसंख्या निश्चित रूप से अगर आप बढ़ाएंगे तो आर्थिक विकास में बाधक बनी जाएगे अगर जनसंख्या में बिल्दी होगी तो आर्थिक विकास आपका रुख जाएगा ये बात भी ये पेज आपको अच्छी तरह से समझा देता है और अगर आप अंत में आएं देखें तो जनसंख्या के स्फोर्ट के बीच में समंजस से किस्ति बनी होई है क्योंकि आर्थिक विकास का लाभ हमको उतना नहीं हो पाएगा पंचवर्सी योजनाओं का भी लाभ हमको नहीं हो पाएगा जनसंख्या बढ़ती जाएगी तो खाद्यानों का भी अभाव हो जाएगा मामगाई का मुबाला हो जाएगा क्रसी भूम पर जनसंख्या का भार पढ़ने लगेगा मतलब क्रसी की भूम पर जिससे हम खाते पीते हैं उस पर जनसंख्या ने लगेगी नगरी करण होने लगेगा और दोगी करण से मतलब एक आसमंजस से की इस्तिती बनी हुई है तो इसके साथ ही साथ हम आपको अब ये चैप्टर खमतम भी होता है पंदमेट में लगब हम चाह रहे थे इसको खतम करने और छोटे-छोटे questions भी हैं इसके अंदर अनुकुलतम जनसंख्या क्या है अतिसे जनसंख्या क्या है मतलब वही अधिक जनसंख्या क्या है और कारसील जनसंख्या क्या है जनसंख्या भी स्फोर्ट क्या है और दोगी करण का क्या प्रभाव है भारत की तीवर जनसंख्या बिद्धि के दुस्परडाम बता दीजे तो यही सब चीजे इसके क्विश्चन है अमली वर्सा से अखसा पूछता है तो अमली वर्सा क्या होता है कि पर्यावरनर में अमल की उपस्तिती मुक्ता तीन गैस होती है जैसे सर्फरडाक का गाई गैस जो की मुक्ता कोईला से आप निकाल देते हैं नैट्रोजन गैस जो परियोहन के साधन पेट्रोल से और अजजले हाइड्रोजन कार्बन तो जब यह सब मिलते हैं तो इनके प्रवाव से जो उपर जाते हैं जब पानी में मिलते हैं जब वर्सा होती है तो इससे पौधे सुख जाते हैं, पज़र जाता है, मिट्टी का अमली हो जाती है, इसका पी-एच मान जो आपका रहता है, तो पी-एच मान आप पी-एच टी-डियस पी-एच वीडियो आप हमारा देख के समझ सकते हैं और विस्तित क्योष्चन में अगर आपसे पूच दे, तो अनुकूलतम जन्संख्या ये क्या है, दो-पेज, तीन-पेज इसको लिखने में यह आता है 2-3 पेज़ी में लिखने में भारत के प्राकितिक जनसादनों जनसंख्या के बीच में समानता के कारण समस्यां क्याक्या खड़ी हो गई तो ये भी आप बता सकते हैं बहुत समस्या खड़े हो गई, जमीन बढ़ गई, किर्टी बढ़ गई, सब कुछ तो बटाई तो इस चीजों को आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं और ये दो दो नंबर के question देखिए ऐसे छोटे-छोटे लिखना उत्तर और ऐसे करके ये लिखने का तरीका आप हर जगा अपना इसी तरह से मैंने मैंनी थाइंक्स चात्रों, आज का कालेज और ज्यादा समय ले लिया मैंने आपका करिएगा लेकिन चैप्टर थोड़ा बड़ा था, क्लास 11 थैंक्स